Whisky, rum, brandy, beer कुछ भी कह लीजिए, इन सब में alcohol होता है। हाँ, इन सब में alcohol की मात्रा ज़रूर अलग अलग होती है। शुरू शुरू में टेस्ट करने से शुरुआत होती है और फिर लत लग जाती है। sharab शरीर के लगभग सभी अंगों पर अपना असर छोड़ती है। We should know आज आपको यही बताने जा रहा है कि शराब पीने से शरीर पे क्या असर होता है, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, जब कोई इंसान शराब पीता है तो यह मुंह के रास्ते हमारे पेट तक पहुंचती है। अब alcohol का लगभग 20% हिस्सा पेट की वॉल्स एब्जॉर्ब कर लेती हैं, बाकी अब alcohol हमारे खून में मिल जाता है, जिसके बाद पूरी बॉडी में फैलना शुरू कर देता है। डायरेक्टली लीवर के पास जब alcohol पहुंचता है तो बहुत ही जहरीला पदार्थ छोड़ता है, जो कि लीवर को खराब भी कर सकता है। sharab को पचाना और शरीर से बाहर निकालने का काम लीवर ही करता है, इसीलिए ज़्यादा शराब पीने वाले लोगों का लीवर जल्दी खराब हो जाता है। ज़्यादा लंबे समय से alcohol पीने से लीवर फैटी लीवर बनने लगता है। हार्ट तक पहुंचकर alcohol लंग्स में जाती है, इसी कारण मुंह से बदबू भी आने लगती है। दिमाग में पहुंचकर alcohol व्यक्ति की कॉन्शियसनेस को इम्पैक्ट करती है। लोग पूरी तरह से होश में नहीं रहते, इसीलिए ड्रिंक एंड ड्राइव करना कानूनन जुर्म भी है, क्योंकि शराब पी के गाड़ी चलाने से कुछ भी हो सकता है। sharab किडनी को भी इम्पैक्ट करती है। आप ये तो जानते ही होंगे कि किडनी शरीर से गंदगी बाहर निकालने का काम करती है। ज़्यादा शराब पीने से किडनी पे प्रेशर पड़ता है और हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण बार बार पेशाब आने लगता है। दोस्तों, अब तो आप समझ ही गए होंगे कि शराब पीने से शरीर पर क्या असर होता है। sharab की लत से मुक्ति पाने के लिए डॉक्टर की सलाह और मदद भी ली जा सकती है। नशा मुक्ति केंद्रों में डिटॉक्सिफिकेशन के द्वारा शराब छुड़ाने से लेकर मेडिटेशन थेरेपी, फिजियोथेरेपी और ग्रुप थेरेपी भी दी जाती है, जिससे इसका इलाज संभव है।